हेलो फ्रेंड्स, हम आप लोगों के लिए UP NHM से रिलेटेड एस टी एस का जो फॉर्म निकला है उसके लिए हम आपको कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं जो कि आपके सिलेबस से रिलेटेड है। कुछ फुल फॉर्म्स लाए हैं और उसके लिए कुछ छोटी सी जानकारी जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो आप लोग इसको अच्छे से पढ़िएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम बोलेंगे, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो। चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा जो है वो है H B N C. H B N C का फुल फॉर्म क्या होता है? होम बेस्ड न्यूबॉर्न केयर। क्या होता है? होम बेस्ड न्यूबॉर्न केयर, ये एच बी एन सी का फुल नेम्स होता है। उसके बाद हमारा सेकेंड क्वेश्चन जो है वो है I F A. I F A का फुल फॉर्म क्या होता है? Iron folic acid. Iron folic acid होता है किसका? I F A का फुल फॉर्म होता है। हमारा थर्ड नंबर पे जो क्वेश्चन है वो क्या है? A N C. A N C का होता है एंड नेटल चेकअप। क्या होता है? एंड नेटल चेकअप, ये किसका होता है? ए एन सी का फुल फॉर्म होता है। और उसके बाद है फोर्थ नंबर पे क्या है? P C B. P C B का फुल फॉर्म क्या होता है? Pneumococcal conjugated vaccine. Pneumococcal conjugate conjugate vaccine, ये इसका फुल फॉर्म है। उसके बाद क्या है? आर वी बी. क्या है? R V B. R V B का क्या होता है? रोटा वायरस वैक्सीन। क्या होता है फ्रेंड्स? रोटा वायरस वैक्सीन। उसके बाद क्या है? आशा, ए एस एच ए। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट। ये सब भी आशा वर्कर्स जो होती हैं, आंगनबाड़ी वर्कर्स होती हैं और भी जो होती हैं, V H N, V H S N D जो होता है, ये सब क्या होता है? एन एच एम से ही रिलेटेड होते हैं ना ये सब जितने पद पे आते हैं। सी एच टी होता है, community of health centre. So friends, ये सब जो भी क्वेश्चन हमें मिले हैं सब एकदम हम यूनिक, हम उन लोगों से ये क्वेश्चन लिए हैं जो कि एग्ज़ाम दे चुके हैं और उन्होंने हमें बताया है कि ऐसे इस तरीके के क्वेश्चन उसमें आते हैं, अधिकतर इन्हीं सबसे रिलेटेड। ब्लॉक वाइज पे जो भी वर्कर्स रहते हैं और जो भी वहाँ रहते हैं वो सब चीज़ें पूछते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अगला है ए वी डी। अगला कौन सा है? ए वी डी है। A V D. A V D का फुल फॉर्म क्या होता है? अल्टरनेट वैक्सीन डिलीवर्ड। क्या होता है? अल्टरनेट वैक्सीन डिलीवर्ड। उसके बाद है एल एम पी। क्या होता है? L M P. L M P का क्या है? Last maturation period. L M P का है लास्ट मैचुरेशन पीरियड। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद है E D D E D D E D D का क्या है? Expected date of delivery, expected date of delivery. उसके बाद है ए एन एम। एन एम का आप लोगों को पता होगा, ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफरी क्या होता है, वो हैंड हो गया फ्रेंड्स, ये रॉन्ग है। और उसके बाद है ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफरी, एन एम का फुल फॉर्म है। देखिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो में कोई भी थोड़ी बहुत गलती हो जाती है तो प्लीज़ उसके लिए सॉरी, गलती से हो जाता है, बट मैं जानबूझ के ऐसा नहीं करूँगी कि कोई मिस्टेक उसमें आए। तो चलिए हम अब नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, फोर्टी नाइन क्वेश्चन जो खसरा रुबेला की पहचान एवं लक्षण क्या है। हम कैसे ये पहचानेंगे कि खसरा है रुबेला है, इसकी पहचान कैसे करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, खसरा किसी भी उम्र के व्यक्ति के व्यक्ति के जिसे बुखार के साथ आँख लाल होना, नाक से पानी आना, पूरे पूरे शरीर में घमौरी दाना होना खसरे मुख्य लक्षण है। खसरे के मुख्य लक्षण क्या है? किसी भी उम्र के व्यक्ति को जिसे बुखार के साथ आँख लाल होना और उसके बाद नाक से पानी आना, नाक से पानी आना एवं पूरे शरीर में घमौरी वाला दाना होना खसरे के मुख्य लक्षण है। उसके बाद क्या है? रुबेला। रुबेला जो है आमतौर पर बच्चों में होने वाला बीमारी है, परंतु गर्भावस्था के शुरुआती में इसका संक्रमण होने पर स्वतः गर्भपात, भ्रूण मृत्यु, जन्म एवं बच्चे में गंभीर जन्मजात दोष। रुबेला क्या होता है? आमतौर पर बच्चों में होने वाली बीमारी है, परंतु जो गर्भावस्था में महिलाएँ होती हैं उनके शुरुआती में शुरुआती में उनको ये भी संक्रमण पाए जाते हैं, मतलब कि होने पर स्वयं गर्भपात होने का डर, भ्रूण मृत्यु होने का डर होता है, एम्ब्रियो में मतलब कि डेथ हो जाती हैं, एंड बर्थ चिल्ड्रंस बर्थ जो होते हैं हम गंभीर जन्मजात दोष, एक मतलब कि अजीब तरीके का उनके अंदर से ये दोष पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। तो उसके बाद अगर आपको देखिए चाहिए तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद हम आपको नेक्स्ट पढ़ा रहे हैं। ये देखिए, ये इसमें क्या है, M C P. M C P का क्या होता है, एम सी पी कार्ड का पूरा नाम लिखें, ठीक है। क्वेश्चन पूछ सकता है एम सी पी कार्ड का पूरा नाम लिखें, तो आप इसको लिख देंगे मदर चाइल्ड प्रोटेक्शन कार्ड। इसका फुल नेम क्या होता है, mother child protection card, A N M mother child Suraksha card, ठीक है। ये जो होती हैं ए एन एम जो होती हैं वो मदर चाइल्ड सुरक्षा कार्ड होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, R C H. R C H का पूरा नाम क्या होता है, आर सी एच का पूरा नाम होता है रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ। क्या होता है, रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ होता है। उसके बाद क्या है, V H S N D. Friends आप इसको अच्छे से पढ़िएगा, हो सके तो आप इसको नोट्स भी कर लीजिए, क्योंकि V H S N D का next time C H C का जो इंटरव्यूज़ हो रहा था, उसमें कम्युनिटी ऑफ हेल्थ सेंटर वो भी एनएचएम से ही रिलेटेड है, तो उसमें ये क्वेश्चन पूछा था कि V H S N D का पूरा नाम क्या होता है, तो इसका नाम होता है village health sanitation nutrition day. क्या होता है? Village health sanitation nutrition day, ग्रामीण स्वच्छता पोषण दिवस, जो कि सैटरडे को शायद मनाया जाता है हफ्ते में, ठीक है। किसी भी उसमें कि जिसमें आशा वर्कर, आंगनबाड़ी वर्कर और सारी जो हैं ब्लॉक की होती हैं वो सब उपस्थित होती हैं, तो एक गांव में V H S N D मनाया जाता है जिसमें कि लोगों को सुझाव दिया जाता है। उसके बाद क्या है, N C D. N C D का पूरा नाम लिखें। एन सी डी का पूरा नाम क्या लिखें, तो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का। इस समय देखिए टॉपिक में हमारे सिलेबस में communicable and non communicable disease के बारे में पूछता ही है, तो एन सी डी का फुल फॉर्म वही होता है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़। उसके बाद हमारा है R C H. R C H, R C H में आर सी एच में कितने पार्ट होते हैं, किस पार्ट में कौन सी जानकारी लेते हैं, पूछा है। अभी आर सी एच का ऊपर देखिए यहाँ फुल फॉर्म पूछा था और नीचे है कि इसके कितने पार्ट्स होते हैं, तो आंसर में क्या है, आर सी एच के थ्री पार्ट्स होते हैं। कौन कौन सा? प्रथम हमारा जो है, प्रथम भाग में योग्य दंपति संबंधी सूचना, प्रथम में योग दंपति संबंध दंपति सूचना संबंधी, द्वितीय भाग में हमारा है में परिवार नियोजन संबंधी जानकारी, द्वितीय भाग में परिवार नियोजन संबंधी जानकारी और तृतीय भाग में है गर्भ, तृतीय भाग में गर्भवती का पूर्ण विवरण है। ये हमारा क्वेश्चन हो गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, बाकी का हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो thanks from watching my video. Video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप शेयर कर सकते हैं।